भारत का जाना माना आटो मोबाइल ब्रेंड मारूती सुजुकी ने हाली में अपनी नई कारों के नए मोडल्स को अपडेट करा है और अब कम्परी अपनी सबसे ज़्यादा बिखने वाली कार वैगन आर को जल्दी आपके लिए एक नए और नए डिजाइन के साथ पेश करने की योजना पर काम कर रही है जी हाँ दोस्तो मारूती सुजुकी वैगनार का अब एक नया फेश्लिप्टिड वर्जन लाने की तैयारी में हो चुकी है कम्पनी इस गाड़ी को हाली में भारती सडकों पर टेस्टिंग करती हुए नजर आई है जिससे अनुमान लगाए जा रहे है कि कम्पनी इसे लाँच करने वाली है लाँचिंग से पहले ही इस नई वैगनार के शान्दा डिजाइन और स्पेसिफिकेशन की कुछ जानकारिया सामने आती हुई दिख रही है बताया जा रहा है वैगनार के इस न्यू जनरेशन मॉडल में आपको जब दस बहतरीन डिजाइन देखने को मिलेगा साथ ही जादा स्पेस और बड़ा इंजन देखने को मिलने वाला है जिसमें आपको बड़िया ताकत भी देखने को मिलेगी साथ इसमें कई सारे नए अन्य फर्स्ट इन क्लास फीचर स्पून रूप से जोड़े गए है न्यू जनरेशन महिंद्रा वैगनार दोस्तों भारती बजार में लौन्च हो तो ही लोगों को काफी ज़्यादा पसंद आने वाली है इसका नया डिजाइन अगर हम बात करते हैं आने वाली मारुती सुदूकी वैगनार की कीमत के बारे में तो कमपनी से तकरीबन 3-6 लाक रुपे के अंदर राशी में लौन्च करने की संभाव नाए बताई जारी है अगर हम बात करें इसके शानदर एक्स्टीरियर डिजाइन के बारे में तो कार के एक्स्टीरियर फीचर्स में आपको शानदर स्पेस देखने को मिलने वाले है इस गाड़ी में आप पहले से ज़ादा ग्राउंड के रिंस और बड़ा वील बेस आपको देखने को मिलेगा जिससे गाड़ी में आपको ज़ादा स्पेस और एक गाड़ी पहले से बड़ी रहने वाली है मारूती की New Generation Wagner में आपको शांदर Chrome Gill Front में देखने को मिलेगी जो कि Projector Setup के साथ Headlamp के साथ आने वाली है इसमें आपको शांदर Dual LED Projector Headlamp Setup देखने को मिलेंगे साथी नीचे की दरफ इसमें आपको Integrated Bumper Fog Lamps देखने को मिलेंगे उसके साथ ही इसमें आपको डूल टोन बंपर और बैक साइड में आपको एल लकार के फुल लिडी टेल लैंप्स देखने को मिलेंगे जो की क्लियर एरो वीजन के साथ आने वाले है उसके अलावा इसमें आपको मरुती वेगनार की न्यू जनरेशन बैजिंग साथ ही रूफ रेल्स और 18 इंच के डायमेंड कट अलोई भी इस गाड़ी में देखने को मिल सकते हैं दोस्तों गाड़ी की लंबाई और चड़ाई पहले से थोड़ी जादा हो गई है जिसके चलते गाड़ी में आपको स्पेस भी इंटीर में काफी जादा देखने को मिलने वाला है अगर हम बात करें इस गाड़ी के interior specifications के बारे में तो new generation Wagner car के interior में आपको शान्दा new redesign dashboard देखने को मिलेगा जिसमें आपको dual tone wooden finish वाला dashboard देखने को मिलेगा जिसमें एक शान्दार 12 इंच का touchscreen infotainment system रहेगा जिसमें आपको apple cable, android auto, voice command और air purifier जैसे कई सारे अन्य new generation features पूर्ण रूप से देखने को मिल जाएंगे उसके अलाबा इसमें आपको 5 से 6 heater sitting capacity देखने को मिलने वाली है जिसमें आपको fully leather interior, power steering, 6 PDMT gearbox, JBL के sound surround system पूर्ण रूप से देखने को मिलने वाले है और दोस्तों इसमें आपको new first in class features के तोर पर नई sunroof, शांदर air purifier पूर्ण रूप से देखने को मिलने वाला है अगर हम बात करें गाड़ी की safety features में तो गाड़ी में आपको सारे safety features standard रूप से देखने को मिलेंगे जैसे की airbags, ABS और parking sensor आपको सारे इसमें आपको देखने को मिल जाएंगे इसके शांदा new generation model के बारे में, नई वेगनार में आपको शांदा नया engine भी देखने को मिलने वाला है जो पहले से और ताकतवर हो गया है, इसमें आपको 1.2 liter का K10 B3 cylinder petrol engine दिया जाएगा जो की 70 BHP की पावर और 120 NM का टॉक जनरेट करेगा, इसमें आपको 6-speed manual transmission और AMT gearbox दिया जा सकता है बता दे कंपनी का इसके hybrid variant भी लेकर आएगी, साथ इसमें आपको CNG variant भी देखने को मिलेगा जिसका mileage तकरीवन 30 से 40 km तक कर रहने की संभावना है दोस्तों भारतिय बाजार में इस गाड़ी की टेस्टिंग जोरो शोरो से चल रही है, बताया जा रहा है कंपनी इसे एक दमी नए new design facial के साथ लेकर नारेवाली है और इसकी launching date साल के अंतर गया तो नए साल पर होने की संभावना है इस कार की शांदा लोंच होती ही टक कर Hyundai की आने वाली नई Casper से रही किया और Tata की HBX से तो दोस्तों अपनी रहा अपनी जगे कर हमें comment box में लिक कर जरूर बताए आपको शांदा new generation wagon hour कैसी लगी क्या आप इसको खरीदेंगे अपनी रहा अपनी जगे कर हमें comment box में लिक कर जरूर बताए आज की वीडियो का like कर दिएगा दोस्तों आपका एक like गाड़ी को जल से जल लाने में मदद करेगा तो मिलते अगली वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद